जेरेमी बेंथम का अगर आपने नाम सुना है तो उन्होंने एक बार कहा था the rarest of human qualities is consistency. मतलब इन consistency इतना महत्वपूर्ण हो जाता है आपकी लाइफ में कि एक बहुत बड़ा डिसाइडिंग फैक्टर है, आप सक्सेसफुल हो गए आपके जो भी आप टारगेट कर रहे हो उसमें, या अनसक्सेसफुल रहोगे। देखो, मैं आपको कुछ प्रैक्टिकल चीज़ें इस वीडियो में बताने वाला हूँ, बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। होती है ना कुछ रटे रटाई चीज़ें, वो डिस्कस नहीं करेंगे, एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव डिफरेंट एंगल में इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। देखो, एक सिंपल सा एग्जांपल मैं देता हूँ, बेसिक मेरे से स्टार्ट करता हूँ। जैसे मैं ट्रेनिंग कर रहा था रनिंग की, जब रनिंग की ट्रेनिंग कर रहा था उस टाइम क्या होता था, मैं इवन दो स्टार्टिंग में एक किलोमीटर पे मेरे से भागा नहीं जाता था, तब भी मुझे मतलब बहुत आलस आता था भागने में। और वो आलस कब स्टार्ट होता था, जब मैंने रनिंग स्टार्ट करी, जैसे एक किलोमीटर का टारगेट है तो 500 मीटर में भाग लेता, 600 मीटर में भाग लेता, उसके बाद जो लास्ट के फोर लैप्स है, जो 400 मीटर है, उसमें बहुत आलस आता था। और जब मैं काफ़ी अच्छी मेरी रनिंग हो गई, 5 किलोमीटर का जैसे टारगेट होने लग गया था, तो उस टाइम 5 किलोमीटर में भाग ले रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि भाग नहीं पा रहा हूँ, लेकिन जैसे ही 1 किलोमीटर, 1.5 किलोमीटर, 2 किलोमीटर में भागा, उसके बाद पूरी बॉडी जवाब दे देती, इवन माइंड और अपना दिल दिमाग सब, हर कोई टांगे हाथ पैर सारा कोई यही सोचता था कि अब इसको कैसे रोका जाए। टांग बोलेंगे यार मैं टूट जाऊंगा, एक, एक राउंड और भागा तू और मैं टूटा। दिमाग कहेगा नहीं यार लेट्स, लेट्स रेस्ट, अभी रुक जाते हैं, 2 मिनट का रेस्ट करके फिर भाग लेंगे। बॉडी कहेगी मैं बहुत ज़्यादा पेन में हूँ, अब नहीं भाग पाऊंगा। लेकिन फिर भी अगर आप कंटिन्यूसली भागते रहो भागते रहो भागते रहो, 5 किलोमीटर हो जाएंगे आपके। और जो 5 किलोमीटर आपके हो जाएंगे उसके बाद जो आपके मन को सेटिस्फेक्शन मिलता है वो मतलब आप डिस्क्राइब नहीं कर सकते। और ये लगभग सबके साथ होता है। मैं आपको एक, एक और एग्जांपल बताता हूँ। मोहम्मद अली ने एक बार कहा था कि I hated every second every minute of my training. हमें लगता है यार इतने बड़े आदमी है, शायद उनको बहुत मज़ा आया होगा इतनी अच्छी ट्रेनिंग करने में, इतना हार्ड होता है, फिर भी उन्होंने भी ये कहा कि I hated every minute every second of my training. Even if you are preparing for an exam, और आप किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, या आप किसी स्पोर्ट्स को खेलते हो, या आप किसी की भी तैयारी कर रहे हो, बिजनेस में हो, you hated every minute of your consistency. ये इतना ईजी नहीं है। जैसे मान लो कि आप पढ़ाई के लिए कोई टाइम टेबल बना लेते हो, टाइम टेबल फॉलो आप कर लेते हो, कभी कभी हो पाता है वो कि पूरा आपने फॉलो कर लिया। मोस्टली क्या होता है, आप पढ़ने बैठे 1 घंटे 2 घंटे के बाद आपका मन करेगा यार थोड़ा सा रेस्ट लिया जाए, दिमाग कहेगा ओहो वो तो वहाँ घूमने गया हुआ था, थोड़ा स्टेटस देख लेता हूँ, इंस्टाग्राम पे देखता हूँ। और जब आप इंस्टाग्राम खोलते हो कब कितना टाइम निकल जाता है आपको खुद पता नहीं चल पाता। तो see consistency is very challenging. ऐसा नहीं है कि जैसे हम जिन लोगों को देखते हैं, जैसे जो भी सक्सेसफुल आदमी हुए हैं, वो चाहे बिजनेस में हो, चाहे स्पोर्ट्स में हो, किसी गेम में हो, चाहे आपके जॉब के फील्ड में हो, हम उनका ना आफ्टर सक्सेस फेम देखते हैं। जैसे हमने किसी को देखा यार ये तो बहुत फेमस हो गया, ओवरनाइट सक्सेस नहीं होती है, उन्होंने consistency फॉलो करी है बहुत दिनों तक, ईयर्स एंड मंथ्स उनको लगे हैं, तब जाके वो उस पोजीशन पर पहुंचे और हम उसका आफ्टर रिजल्ट देख के मोटिवेट हो जाते हैं। और जब हम उसी चीज़ को करने जब बैठते हैं तो लगता है कि यार ये तो पॉसिबल ही नहीं है। Because let me tell you very मतलब स्ट्रॉन्गेस्ट फैक्ट्स जिसको मैं बोल सकता हूँ, consistency is a very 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 boring job. ऐसा नहीं है कि कंसिस्टेंट रहूँगा मैं तो बहुत ही मज़ा आएगा मुझको, नहीं, consistency बहुत बोरिंग है और हर कोई इस चीज़ को एंजॉय नहीं कर पाता है। आप किसी भी फील्ड में तैयारी करो, जैसे स्पोर्ट्स आपको खेलना है तो स्पोर्ट्स में कितनी consistency चाहिए आपको। सुबह उठ के रनिंग करना है, एक प्रॉपर डाइट फॉलो करनी है, और डाइट ही बहुत ही मोनोटोनस डाइट होती है, मतलब जिसमें आपको फैट नहीं है, कुछ मसाले आपको नहीं रखने हैं उसमें, समझ रहे हो इस चीज़ को। और हमें क्या करना है, जब consistency आप रखते हो किसी चीज़ को तो आपको प्रॉपर रूटीन फॉलो करना पड़ता है, and that is very very tedious and boring job. देखो ऐसा नहीं है कि मैं आपको कोई जादू की झप्पी दूंगा जिससे आप कल से ही आज से कंसिस्टेंस हो जाओगे। कुछ चीज़ें जो प्रैक्टिकल चीज़ें आपको करनी चाहिए और जो मैं फॉलो करता हूँ कंसिस्टेंट रहने के लिए। द वेरी फर्स्ट थिंग, मैं अपनी कंपनी, कंपनी मतलब ये नहीं कि मैं जिस कंपनी में काम करता हूँ वो नहीं, आपकी सराउंडिंग इज योर कंपनी। आप किसके साथ उठते हो, किसके साथ बैठते हो, कैसा आप अपना मोबाइल में क्या एक्टिविटीज़ है आपकी, देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। मोबाइल में आप क्या करते हो, कैसे शोज आप देखते हो, टीवी पे क्या देखते हो आप, उसके बाद यूट्यूब पे आप क्या देख रहे हो, कैसी वेबसाइट्स पे आप कंटेंट पढ़ रहे हो, कैसी वेबसाइट्स पे आप वीडियोस देख रहे हो, ये सारा आपका कंपनी है। कंपनी सिर्फ ये नहीं है कि आप किसी के साथ घूम रहे हो, जहाँ पे आप जॉब करते हो, that is your company. No, it each and everything which surrounds you is your company. तो वो जो कंपनी है वो आपकी बहुत ही सेलेक्टिव होनी चाहिए, उसमें गार्बेज के लिए जगह नहीं होना चाहिए। आपकी कंपनी ऐसे लोगों की है जो बहुत ही मतलब एम्बिशियस है, बहुत अचीवर्स है, तो believe me sooner और later you will be like that only. तो जो सबसे पहली चीज़ है वो कंपनी को फिक्स करो, अपने अपने सराउंडिंग्स को फिक्स करो, वो डेफिनेटली आपको कंसिस्टेंट रहने में हेल्प करेंगे। And the second thing which you need to do, देखो you need to stop over thinking. हम करते कम है, सोचते ज़्यादा है, और ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। जैसे फॉर एग्जांपल आपने टाइम टेबल बनाया दस घंटे का, दस घंटे का टाइम टेबल बना लिया, पाँच घंटे मान लो, जितना भी आपकी अपनी, अ, श्रद्धा के हिसाब से टाइम टेबल आपने बनाया, पाँच दस घंटे का टाइम टेबल बनाया, दो घंटे हमने सुबह पढ़ाई करी, उसके बाद तीन चार घंटे हमने वेस्ट कर दिए, किसी भी वजह से वेस्ट कर दिए, कहीं घूमने चले गए या मोबाइल में कुछ देखने लग गए, कोई नई सीरीज आई उसके दो एपिसोड हमने देख लिए। जैसे वो दो घंटे हमने सुबह पढ़ाई करी, तीन घंटे हमने वेस्ट करे, पाँचवें घंटे के बाद विल फील रिग्रेट, यार टाइम टेबल तो दस घंटे का हमने बनाया, तीन घंटे हमने वेस्ट कर लिया, और ये हमें रियलाइज़ होता है तीन घंटे वेस्ट कर लिया। उस रियलाइजेशन को हम इतना ज़्यादा ओवर थिंक कर लेते हैं कि नेक्स्ट दो तीन घंटे और बर्बाद कर देते हैं। तो आपको उस चीज़ को सोचने के बजाय कि मैंने तीन घंटे वेस्ट कर दिए, इसके बजाय आपको ये सोचना चाहिए कि अब जो बचा हुआ टाइम है मेरे पास दिन में, उसमें मैं क्या चीज़ें कट डाउन कर सकता हूँ कि मैं उन तीन घंटों को कहीं ना कहीं यूटिलाइज कर लूँ, मतलब कहीं ना कहीं एडजस्ट कर लूँ। तो ओवर थिंकिंग को बहुत कम करना पड़ेगा, मतलब बहुत कम करना पड़ेगा आपको। Over thinking kills your consistency. ऐसा नहीं है कि आप सोचोगे सोचोगे यार मुझे पढ़ना है पढ़ना है, पढ़ नहीं पा रहे हो, तो आप बिलीव में अनप्रोडक्टिव हो जाओगे थोड़े दिन में। आपकी जो ओवर थिंकिंग है ना, आपकी जो प्रोडक्टिविटी एफिशिएंसी है उसको बहुत कम कर देगी। ये सोच के चलना है आपको, जो भी हुआ लेट it be, but जो मेरे पास टाइम बचा है, अभी दो घंटा बचा है दिन का, चार बचा है, पाँच घंटा बचा है, उसको मुझे अच्छे से यूटिलाइज करना है। अब मैं लेट से अब मैं टाइम वेस्ट नहीं करूंगा और उसी टाइम इंस्टेंट उसी टाइम आपको पढ़ने बैठ जाना है और जो भी आप काम करते थे वो करने लग जाना है। तो instead of thinking that you have wasted time and over thinking on that part again and again, let's utilize what is left. Third चीज़ जो आपको करनी है consistency मैनेज करने के लिए, वो कि जो आप अगर मान लो पढ़ाई कर रहे हो या किसी भी चीज़ की आप ट्रेनिंग कर रहे हो, जो जो शेड्यूल है वो एक रोबोटिक मेथड में मत बनाओ। जैसे पढ़ रहे हो तो नौ से दस मैथ, दस से ग्यारह इंग्लिश, ग्यारह से बारह जीके, उसके बाद बारह से एक लंच, एक से दो ये नहीं। ये जो मेथड ऑफ टाइम टेबल्स है ना, बहुत कम वर्क करता है। आपको टारगेट बेस्ड टाइम टेबल बनाना चाहिए। मेरा सजेशन ये है, जैसे लेट्स से कि मुझे दो चैप्टर ये ख़त्म करने हैं आज, दो चैप्टर या पांच चैप्टर इस वीक में ख़त्म करने हैं। जब वो टारगेट बेस्ड हम टाइम टेबल बनाते हैं तो we are more likely to achieve that. और जो हम ये रोबोटिक टाइम टेबल बनाते हैं ना, इसलिए हमें फॉलो नहीं हो पाता है हमसे। तो थोड़े रियलिस्टिक टारगेट आपको सेट करने पड़ेंगे। और चौथी चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो है कि कुछ लूप होल्स होते हैं, कुछ सेटबैक्स आपके आपकी प्रिपरेशन के दौरान आते हैं। तो ऐसा लेके मत चलो कि आप एक रोबोट हो, you are likely to make mistakes. ऐसा नहीं है कि आपने दस घंटे का टाइम टेबल बनाया या एक एग्ज़ाम का टारगेट आपने लेके चला, वो दस घंटे फॉलो नहीं है, एग्ज़ाम करे कि नहीं हुआ तो कुछ भी नहीं हुआ। देखो रोबोट नहीं है आप, मशीन नहीं हो, तो आपने जो भी प्लान बनाया अगर उसको आप एटी परसेंट भी अचीव कर लेते हो तो मेरे हिसाब से आप एक सक्सेसफुली कंसिस्टेंट रह चुके हो। ऐसा नहीं है कि आपने हंड्रेड परसेंट जो टाइम टेबल बनाया उसको हंड्रेड परसेंट फॉलो कर लोगे, नहीं, आप एक मशीन नहीं हो, आप एक आदमी हो, ह्यूमन हो, तो उसमें आपको कहीं ना कहीं लेस एफिशिएंसी मिलेगी। हम जब टारगेट बनाते हैं तो हम ओवर एम्बिशियस होके बनाते हैं और ये हमारी ह्यूमन टेंडेंसी है। जब भी हम किसी चीज़ को लेके बैठेंगे तो हमेशा आठ घंटे पढ़ लें तो हमेशा नौ घंटे का टाइम टेबल बनाएंगे हम, और हम उसको फॉलो करते टाइम सात घंटे की एफिशिएंसी आएगी। तो इस चीज़ में आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा सोचने के बजाय मेरा तो इतना ही कहना है लास्ट में कि जो भी आपके पास टाइम बचा है उस दिन के लिए, उस महीने के लिए, उसमें आप वो मिस्टेक्स मत करो जो आप कर चुके हो उस दिन में या उस महीने के बचे हुए गए हुए टाइम में। तो लेट्स डू इट, ये वाला लेके आपको चलना है फंडा। This is all in this video, follow करके देखो इन चीज़ों को, consistency में आपको काफ़ी मदद मिलने वाली है। This is all in this video guys, thank you, thanks for watching.